नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ पर आपकी जो क्वेरी है पहले उसका आंसर देने के बाद ओवरऑल palm reading पर आएंगे। तो पहला प्रश्न आपका गवर्नमेंट जॉब के रिगार्डिंग है कि बहुत सारे अटेम्प्ट्स के बाद भी अभी तक कोई स्कोप नहीं जनरेट हो पाया। तो यहाँ पर सूर्य के ऊपर सबसे पहले बात करें तो आपके सूर्य पर्वत पर त्रिशूल का चिन्ह नीचे की तरफ है और फिर ऊपर के भी तरफ है। तो यहाँ पर त्रिशूल जब भी नीचे होता है तो इस कंडीशन में कन्फ्यूज़न या करियर में डिले होने के पूरे के पूरे चांसेस यह क्रिएट करता है, क्योंकि हर तरह का काम करना, हर क्षेत्र में हाथ आजमाना, हर प्रकार के प्रयत्न करना, एक समय पर एक से ज़्यादा काम करना, तो इन सारी चीज़ों के कारण फोकस में भी कमी होता है और कहीं ना कहीं हंड्रेड परसेंट अपने तरफ से दे नहीं पाते हैं। इसका एक, एक और चिन्ह है, उसके बारे में भी अभी बात किया जाएगा। लेकिन जब ऊपर की तरफ त्रिशूल होता है तो ये बहुत अच्छा माना जाता है क्योंकि ऐसे जातकों का जो लेटर एज होता है या फिर हाफ लाइफ के बाद जो समय आता है अप्रोक्स थर्टी फाइव के बाद में, वो बहुत अच्छा देखने को मिलता है। उसमें prosperity, property, income, name, respect, ये सारी चीज़ें लाइफ में इंक्रीज़ हर तरफ से हो रही होती है और ये बहुत अच्छे यहाँ पर खर्चीले स्वभाव को या अच्छा पैसे कमाने के योगों को दर्शाता है। खर्चीला क्यों यहाँ पर बताया गया, क्योंकि आप जैसे जातक अपने सुख सुविधा या किसी दूसरे के ऊपर खर्च करते समय ज़्यादा सोचते विचारते नहीं हैं। यहाँ पर आपके सूर्य के ऊपर में square का साइन भी अवेलेबल है, तो ये इस तरह के जब साइन होते हैं तो ये सेल्फ मेड पर्सनैलिटी का बहुत इंपॉर्टेंट साइन हो जाता है कि आप अपने जीवन में अधिकतर काम खुद के दम पर, खुद के बलबूते पर डेफिनेटली कर पाएंगे। लेकिन इधर पे भी तकलीफ क्या हो गई, एक क्रॉस का साइन इधर भी अवेलेबल है और एक यहाँ पर भी अवेलेबल है। और सबसे मेन बात तो यह है कि नीचे त्रिशूल का चिन्ह है, इसलिए जल्दी सफलता मिलता ही नहीं है। तो यहाँ पर आपको सन जो रेमेडी है वो बहुत ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन बस इतना ध्यान रखना है कि एक समय पर आप एक ही काम प्रेफर करिए। मल्टीटास्किंग नेचर से मल्टीपल वर्क करने से बचना चाहिए, क्योंकि लिटिल फिंगर भी शॉर्ट है, तो इस कंडीशन में अगर एक समय पर एक से ज़्यादा काम करते हैं तो हर काम में देरी, अड़चन, बाधा, रुकावट जैसी स्थिति उत्पन्न होती है। ये भी सजेस्ट किया जाता है कि कमिटमेंट बिना सोचे समझे मत करिएगा, क्योंकि उसको भी फुलफिल करते समय डिफ़िकल्टीज आएगा। मनी मैनेजमेंट वीक होता है क्योंकि अननेसेसरीली एक्सपेंसेस ज़्यादा हो रहे होते हैं। ह्यूमर्स में कई मरतबा बहुत जल्दी पड़ गए होते हैं या पड़ जाते हैं। कहीं भी अगर साइन कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा सोच विचार के करिए। तो यहाँ पर मेन जो कंसर्न है वो यही है कि जितना ज़्यादा परफेक्शन या एक समय पर एक काम या जितना ज़्यादा स्टेबिलिटी के साथ आप वर्क करेंगे, आपका काम उतनी सरलता से पूर्ण होगा। अब जैसे जो इसी का सिग्निफिकेंस जो दूसरा आपको बताना चाह रहे थे वो ये था कि यहाँ जो आपकी luck लाइन है वो कितनी अच्छी जा रही है, पूरी की पूरी माइंड लाइन को टच करके जुपिटर को देख रही है। इस तरह की luck लाइन व्यक्ति को सिर्फ गवर्नमेंट जॉब ही नहीं बल्कि टॉप पोजीशन या अथॉरिटी या बहुत ही रिस्पॉन्सिबल, रिस्पॉन्सिबल वर्क देती है और अच्छा लाइफ स्टाइल देती है, क्योंकि जुपिटर की सारी ब्लेसिंग्स luck लाइन में आ, आती है।
जिसमें पैसा आना, तरक्की होना, घर परिवार को सुख सुविधाएँ दे पाना, जन्म स्थान से दूर प्रगति होना, लगातार ग्रोथ होना, नॉलेज का प्रॉपर यूटिलाइजेशन होना। लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम क्या हो गया कि जो ऊपर की तरफ से ये रेखा आ रही है आपकी, इसने इस लक लाइन को काट के आगे की ओर बढ़ गया। तो यहाँ पर क्रॉस का साइन saturn के ऊपर हो गया। तो इस कंडीशन में मन चाह परिणाम फिर बहुत कम मिल पाता है या मन लायक काम होता ही नहीं है। आप कितना भी पैसा खर्च कर लीजिए, कितना भी टाइम इन्वेस्ट कर लीजिए, आप एट द एंड सेटिस्फाइड अधिकतर चीज़ों से नहीं हो पाएंगे। रीज़न है क्रॉस का साइन। अब ये क्यों आया यहाँ पर? ये जो क्षेत्र है ये हमारे विद्या का क्षेत्र है और यहाँ से जब भी कोई रेखा निकलती है यानी नॉलेज व्यक्ति के अंदर बहुत अच्छा है, लेकिन जब ये रेखा बहुत स्ट्रांगली नीचे की तरफ इस तरीके से आ जाती है तो यानी कई मर्तबा अपने ज्ञान पर इतना अंधा विश्वास हो जाता है या फिर इतना ज़्यादा एक प्रकार से भरोसा हो जाता है कि बाकी सारी चीज़ों को इग्नोर कर देते हैं। तो इस कंडीशन में कहीं ना कहीं ये आपको ज़िद्दी भी बना रहा है, ये कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ आप नहीं कर पा रहे हैं अपने लाइफ से, या फिर जो रियलिटी है उसको एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं। तो इस कंडीशन में नॉलेज तो है लेकिन वो अपने काम ना आते हुए दूसरे के काम आ रहा है और अपने लिए नुकसान कर रहा है। तो इस नॉलेज का फिर कोई बहुत अच्छा मीनिंग देखने को नहीं मिलता। यहाँ पर saturn के लिए आपको जो रेमेडी है वो करने की ज़रूरत यहाँ पर पड़ेगी, क्योंकि मेन जो इशू या मेन जो कंसर्न है आपके पाँव में वो saturn के तरफ से ही है। क्योंकि इस तरीके का जब क्रॉस का साइन किसी भी तरह से हो और मेनली इसने काटा किसको, luck लाइन को, तो आपके काम बनते बनते बिगड़ना, आप अपने जी, जीवन में जितना चिंता करेंगे उससे कहीं गुना कम तो काम होगा। तो यानी वो चिंता भी जो हो रहा है वो भी किसी काम के लायक है नहीं। तो यहाँ पर क्रॉस क्या करते हैं, बेफजूल का चिंतन मनन देते हैं, अननेसेसरी वरीज क्रिएट होती है, डाउट्स क्रिएट होते हैं, फियर क्रिएट होता है, सैडनेस, लोनलीनेस, इस तरह के भी मल्टीपल इश्यूज आते हैं। हालांकि इतना कोई स्ट्रेस या वरीज करने की ज़रूरत नहीं है। इसने मेजरली किसी तरह का परमानेंट या फिर बहुत स्ट्रांगली कोई क्रॉस इंडिपेंडेंट दिया नहीं है। इंडिपेंडेंट या परमानेंट क्रॉस जब होता है तो सबसे ज़्यादा तकलीफ होती है। इस तरह के, के जब भी क्रॉसेस बनते हैं तो ये बहुत जल्दी लाइफ में अपने नेगेटिव असर छोड़ देते हैं। ये इसका सबसे अच्छा खूबी है। और ये कैसे छोड़ेंगे, जब आप एक प्रकार से दूसरों की बातें सुनना शुरू करेंगे, दूसरों के बातों को समझना शुरू करेंगे, वो जो लाइन आप जो पढ़ते हैं कोई भी, उसके पीछे की बात को जब व्यक्ति समझना शुरू करते हैं तो ऑटोमेटिकली इस तरीके के जो इश्यूज़ हैं ये ख़त्म होने लगते हैं। और अपने लाइफ में किसी भी तरह का कॉम्प्रोमाइज़, एडजस्टमेंट करने से पीछे नहीं हटना और फियर नहीं रखना, किसी भी चीज़ से डरना नहीं, हद से हद क्या होगा इस विषय में सोचना कि कितना बुरा हो सकता है, इससे ज़्यादा तो बुरा नहीं होगा।
तो जब इस तरीके की हम मानसिकता रखने लगते हैं, अपने आत्मबल को बढ़ाने लगते हैं, तो ऑटोमेटिकली ये क्रॉस का साइन कन्वर्ट हो, हो जाता है वी सिंबल में। अब जैसे यहाँ पर अगर वी सिंबल आपका होता तो आपको इतना जीवन में एक प्रकार से त्याग या परेशान होने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। क्यों ऐसा? क्योंकि ये वी सिंबल कंफर्म करता है कि आपके पास पहले से मल्टीपल सोर्स ऑफ अर्निंग रहेगा, अपॉर्चुनिटीज़ रहेगी। आप जैसे जातक जितना फिर पैसा कमाते हैं उससे ज़्यादा खर्च होता है, और जितना खर्च होता है उतना पैसा आता है। ये नियम है इसका, अधिक खर्च अधिक आय। तो जो सैटर्न रेमेडी है वो व्हाट्सएप पर शेयर हो जाएगा आपके, और उसको बिल्कुल आप शिद्दत से करिए, आपके भाग्य में फिर उसका कोई भी तकलीफ या कमी नहीं आएगा। तो गवर्नमेंट जॉब का जो कंसर्न है, जो प्रॉब्लम है, वो मेनली यहीं से आ रहा है, क्योंकि ये आपके काम बनने नहीं दे रहे, बार बार मुंह के पास निवाला आते आते रह रहा है। अब बात करें यहाँ पर गवर्नमेंट जॉब के बारे में, तो यहाँ पर प्योरली triangle का फॉर्मेशन है। triangle का फॉर्मेशन वैसे प्रोफेशनल लाइफ के लिए बहुत अच्छा होता है यहाँ पर, क्योंकि ये नॉलेज का यूटिलाइजेशन दर्शाता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी वर्क के साथ साथ अपने वर्क को सही तरीके से मैनेज कर पाना और कंटिन्यूस ग्रोथ अचीव कर पाना अपने सेक्टर में, उसको भी दर्शाता है। सोसाइटी में, घर में या कार्य क्षेत्र में स्टेटस या रिस्पेक्ट अच्छा देखने को मिलता है, पावर पोजीशन मिल पाती है। मैरिड लाइफ के लिए ये ससुराल पक्ष के लिए बहुत अच्छा होता है, यानी आप जैसे जातक जहाँ भी मैरिज करते हैं उनके घर में बहुत ग्रोथ होना शुरू हो जाता है। तो यहाँ पर ये 80 टू 85% केसेस में लव मैरिज ही डिनोट करता है, क्योंकि ये प्रोटेक्शन का साइन है। तो जुपिटर कारक ही है मैरिज का, बच्चों का, तो मैरिज जो है मन लायक होता है और उसका कंटिन्यूस ग्रोथ होती है। तो ये एक सिग्निफिकेंस जो है बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट है आपकी लव मैरिज के लिए। इसके बाद अब यहाँ पर आते हैं ओवरऑल palm के एनालिसिस पे। तो फिंगर की लेंथ palm के कंपैरिजन में शॉर्ट है, जो एक फास्ट डिसीजन मेकिंग हैबिट को थोड़े जल्दबाजी या हड़बड़ी किस्म के नेचर को दर्शाता है। इस कंडीशन में इंस्टेंट डिसीजन लेना, थॉट्स पर बहुत जल्दी काम करना, जिस बात से इंस्पायर्ड, मोटिवेटेड या इन्फ्लुएंस हुए हैं कुछ समय के अंतराल में वो काम करना, ये सब बेसिक नेचर में होता है। पेशेंस कम होता है क्योंकि किसी भी चीज़ को पाने की चाहत ज़्यादा होती है, इसलिए अपने थॉट्स पर जल्दी एक्शन लेते हुए दिखाई पड़ते हैं। किसी के अंडर में कंफर्टेबली वर्क नहीं करते, खुद के रूल्स, रेगुलेशन, एथिक्स मन मुताबिक काम करना ज़्यादा पसंद करते हैं। palm का स्ट्रक्चर लंबाई में अच्छा है, जिसके कारण यह lots of dream, desire and ambitions देता है। जीवन के प्रति बड़ी सोच, अप्रोच यहाँ देखने को मिलती है। आप जैसे जातक शारीरिक मेहनत के बजाय मानसिक मेहनत अच्छे से कर पाने में सक्षम रहते हैं और इसे फायर एलिमेंट हैंड कहते हैं, जो इमोशनल, इम्पेशेंट और इम्पल्सिव यहाँ पर व्यक्ति को दर्शाता है और बहुत जल्दी निर्णय अपने फीलिंग्स के अकॉर्डिंगली लेते हुए दिखाई भी पड़ते हैं। लिटिल फिंगर का पूरा झुकाव बाकी फिंगर की तरफ है, तो फैमिली ओरिएंटेड पर्सनैलिटी होती है। अपने लाइफ में किसी भी तरह का सेक्रीफाइस अपने फैमिली के लिए करते हुए पीछे आप नहीं हटेंगे। दूसरा, इसकी लेंथ शॉर्ट है, तो बचपन में स्टेज फियर होना, मन के अंदर बात को दबाना, आगे से लेकर के कम्युनिकेट करने में किसी से भी थोड़े स्ट्रगल करना पड़ना, जैसे कि शर्मिलापन होना या फिर हिचकिचाहट होना, कोशिश करनी चाहिए जितना काम हो सिस्टमेटिकली करें, जितना भी हो रिलेशन कोई भी हो उसको थोड़ा सा ज़्यादा समय दें। थोड़ा ये क्या करता है कि इंट्रोवर्ट बनाता है, तो इंट्रोवर्ट रहना कहीं ना कहीं और आपको स्ट्रगल देगा, क्योंकि वैसे ही सैटर्न पे क्रॉस का साइन है तो बातें मन के अंदर रख रख करके आपकी बड़ी होती चली जाती हैं। तो आपको एक्सट्रोवर्ट होना, सोशली इंगेज होना ज़रूरी है अपने खुद के सेल्फ डेवलपमेंट के लिए। बाकी दूसरों के लिए कुछ फ़र्क हो ना हो, आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद ही रहेगा। और इंस्टेंट डिसीज़न लेने से लाइफ में बचना चाहिए। फर्स्ट फिंगर के लिए ज़्यादा लॉन्ग है तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकर बनाता है। आप जैसे ज़्यादा बहुत कम उम्र से कंधों पर बड़ी जिम्मेदारियां लेकर के चलने वालों में से होते हैं और सभी जिम्मेदारियों को भली भांति पूर्ण भी करते हैं। नॉलेज में कमी नहीं होती, सेल्फ रिस्पेक्ट ज़्यादा देखने को मिलता है, इसलिए जल्दी किसी के सामने झुक नहीं पाते। रेपुटेटेड एंड रिस्पेक्टफुल पर्सनैलिटी का अच्छा साइन होता है ये। और फिंगर के ऊपर सीधी खड़ी रेखा फ्रेंडली नेचर इन अप्रोच भी देता है। तो हर परिस्थिति माहौल में अपने आप को ढाल पाना, हर प्रकार के लोगों के साथ संबंध अच्छे रख पाना, ये भी व्यक्तित्व में देखने को मिलता है। फिंगर के जो नोट्स हैं यहाँ पर आपके, वो डेवलप कुल मिलाकर के सामान्य है, इसको अच्छा बुरा बिल्कुल भी नहीं कहेंगे, ये नॉर्मल पोजीशंस में। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, जैसे बीच बीच में हल्की हल्की रेखाएं तो कन्फ्यूजन्स देती है, otherwise first and second finger का नोट तो बिल्कुल क्लियर है। तो यहाँ पर देखा जाए तो अधिकतर मामलों में एडवाइस और सजेशंस की आवश्यकता आपको पड़ ही जाती है, लेकिन आपको किसी से सजेशन एडवाइस लेना पसंद नहीं, सॉल्यूशन भले ही आप ले सकते हैं। फेलेंजेस की स्थिति एंड इंटरनल मार्क्स की स्थिति ठीक जा रही है, तो स्टेमिना, एनर्जी, रोग प्रतिरोधक क्षमता के लिए स्थिति बढ़िया दिखाई दे रहा है। थंब का साइज शॉर्ट है, टू द पॉइंट बात करना, स्ट्रेट फॉरवर्ड नेचर रखना ज़्यादा पसंद करेंगे। यव का जो चिन्ह है वो यहाँ पर डेवलप ठीक है, तो इंट्यूशंस आते हैं अगर मेडिटेट करें, अदरवाइज आलीशान घर का सुख या सारे मटेरियलिस्टिक डिज़ायर आपकी लाइफ में फुलफिल होंगे। परंतु जो लाइफ में अगर आपको चाहिए सेटिस्फेक्शन, पीसफुलनेस एंड हैप्पीनेस, ये तीन चीज़ तो आपको मेडिटेशन से, स्पिरिचुअलिटी से, डोनेशंस से या योगा से, इनमें से किसी भी चीज़ से आता हुआ दिखाई पड़ेगा। पाम का स्ट्रक्चर जब भी रेक्टेंगुलर हो तो शारीरिक मेहनत को जब मानसिक मेहनत ज़्यादा अच्छे से कर पाते हैं। बात करें जुपिटर माउंट की, तो जुपिटर माउंट जब भी डेवलप ज़्यादा होता है तो आप जैसे जातक को फैमिली से सपोर्ट मिले ना मिले, लेकिन आप फैमिली को सपोर्ट पूरा कर पाते हैं। दूसरा, triangle का जब कॉम्बिनेशन यहाँ पर होता है तो हमेशा नॉलेज गेन करते रहना चाहिए, बुक रीडिंग की हैबिट रखना चाहिए। और ये चीज़ें करने से क्या होता है कि जुपिटर हमेशा आपके एक्टिव रहेंगे, तो इस कंडीशन में जैसे लाइफ में कोई अपॉर्चुनिटी आती है उसको अच्छा फिर आप ग्रैब करके आगे बढ़ पाएंगे। तो वैसे देखा जाए तो नॉलेज में कमी नहीं है, लेकिन नॉलेज और ज़्यादा बढ़ते रहे तो जुपिटर और पावर पोजीशन लाइफ में आपके बढ़ाते रहेंगे।
किसी तरह के सुविधा संसाधन या रिसोर्सेज की मेनली कमी लाइफ में आपके नहीं रहेगा। शनि की स्थिति की बात करें तो वो कोई ख़राब नहीं है। इनफैक्ट इधर तो triangle का भी साइन है जो सूर्य की तरफ देख रहा है और इसका तात्पर्य ये निकल के आता है कि आप अपने दम से बहुत लोगों का मदद जो है कर पाएंगे या बहुत सारे लोग आपके फैमिली मेम्बर्स में या बाहर के जो दूसरे लोग हैं वो आपसे उम्मीद लगा सकेंगे कि आप उनकी मदद कर सकें और मदद भी आप कर पाएंगे। और जैसे triangle का साइन है saturn के ऊपर से ही आ रहा है तो पैसा अच्छा जीवन में मौजूद होता है और सूर्य की तरफ ये झुका हुआ है तो नाम सम्मान हमेशा कमाते हैं, नाम कभी ख़राब नहीं होता इसमें। तो ये सिग्निफिकेंस तो बहुत अच्छा है, लेकिन बस एक ही इशू ये जो है क्रॉस का आ गया है, इसको हमको दूर करना ज़रूरी है। बाकी शनि पर्वत पे कोई कमी नहीं होने के कारण आपकी मेहनत में कोई कमी नहीं है। आपके चंद्र की भाग्य रेखा है और ये भाग्य रेखा उतनी मजबूती से रन हो नहीं रही है, तो ये चंद्र की भाग्य रेखा तो वैसे मन का सारा काम कराती है, लेकिन ये जब मजबूत नहीं हो तो कहीं ना कहीं कई मरतबा या अधिकतर मामलों में मन मार करके काम करना पड़ता है। तो वो वो सिनेरियो अभी प्रेजेंट टाइम का आपका दिखाई दे रहा है कि बहुत ज़्यादा खुश या सेटिस्फाइड या बहुत ज़्यादा मन लायक काम आपका अभी के कंडीशन में नहीं है। लेकिन ये luck लाइन की अवेलेबिलिटी पूरी है तो ये जीवन में कभी भी पैसा या अपॉर्चुनिटीज़ की कमी नहीं होने देगी। इसके अलावा यहाँ पर सूर्य के विषय में बात करें तो आपकी सूर्य पर आउटर मार्स का भी कनेक्शन है, तो लाइफ में संघर्ष तो बहुत कम उम्र से ही देखने को मिलता है। इस कंडीशन में बहुत कम ही कुछ पका पकाया जीवन में मिलता है, अधिकतर चीज़ें खुद के मेहनत या संघर्ष से या लड़ करके हासिल करनी पड़ती है। इस रेखा को पूर्व पुण्य रेखा इसीलिए कहा गया है क्या, जो कि कंफर्म करता है कि इस जन्म में आप अपने सारे पेंडिंग कर्मा क्लियर करेंगे। वो उन लोगों से आपको सपोर्ट बहुत जल्दी मिल जाएगा जिनसे आपने एक्सपेक्ट ना किया हो, क्योंकि पेंडिंग कर्मा उनको करना ही पड़ेगा आप आगे आकर के, और जहाँ से एक्सपेक्ट ज़्यादा किया हो वहाँ से सपोर्ट ना मिलना, क्रेडिट ना मिलना, ऐसे कुछ कुछ इश्यूज देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पर इन सब चीज़ों में कभी भी आप डिस्टर्ब मत होइएगा, क्योंकि आप इस बात को समझ लीजिए कि आपके इस जीवन में बहुत सारे लोग अपना हिसाब किताब पूरा करने के लिए आएंगे, आपको कुछ देने के लिए या फिर आपसे कुछ लेने के लिए आएंगे। तो इन सब चीज़ों को एक्सेप्ट कर आगे बढ़ते रहिएगा, तो ये जो संघर्ष की रेखा है ये अपॉर्चुनिटी की लाइन में या सफलता की लाइन में कन्वर्ट हो जाएगी। तो ये रेखा जब भी होती है तो ऐसे जातक के जीवन में इतना संघर्ष होता है कि लाइफ स्टाइल ही हो जाता है बहुत हार्ड वर्क का। और इसमें क्या होता है कि दो चॉइस रहती है कि आप खुद हार्ड वर्क करिए, खुद अपने पैशन, हॉबी या इंटरेस्ट को फॉलो करिए या या उसके रिगार्डिंग मेहनत करिए, या अगर ये चीज़ नहीं करते हैं तो ऑब्वियस हार्ड वर्क तो करना ही पड़ेगा। तो इसलिए पहला जो कॉम्बिनेशन है उसको अप्लाई करिए, अपने हर काम में इंटरेस्ट ढूंढिए, इंटरेस्ट क्रिएट करिए, मज़ा लीजिए, तो और आसानी से और सरलता से आपके काम बनने शुरू हो जाएंगे। क्योंकि वैसे भी square जैसे साइंस हैं तो उनका जिम्मेदारी है आपको जीवन में पोजीशन, अथॉरिटी या वेल्थ क्रिएट करके देना। तो ये डेफिनेटली आपकी लाइफ में बहुत अच्छा आने वाला है, इसके लिए बेफिक्र रहिए। बीच में जो ये रेखा देख रहे हैं बुध और सूर्य के, इसे यहाँ पर बुधादित्य योग कहते हैं। तो लेखन कार्य या बोलचाल की कला में माहिर होने लगते हैं। यशस्वी योग भी होता है जिसके तहत बहुत आलीशान घर का सुख भोगना या तमाम तरह की सुख सुविधाएँ जीवन में पर्याप्त मात्रा में होना या नाम इज्जत सम्मान अच्छा होना, इन्फॉर्मेशन हर तरह की अच्छी लेवल पे होना। तो सूर्य की स्थिति खराब कतई नहीं है। मरकरी माउंट के ऊपर देखेंगे तो एक सतत एक रेखा मीठी बोली आकर्षित व्यक्तित्व की निशानी होती है। आपसे आगे से लेकर के लोग कांटेक्ट करेंगे, आगे से रिश्ते जोड़ेंगे या बात करेंगे या आपकी कंपनी को एंजॉय करेंगे, क्योंकि आपके अंदर एक हीलिंग क्वालिटी है। दूसरों को मोटिवेट करना, इंस्पायर्ड करना, किसी भी तरह से पॉजिटिव करना या कन्विंस करना, इस तरह का मरकरी जब होता है तो उम्र से कम दिखते हैं, अट्रैक्टिव नेचर पर्सनैलिटी बिल्ड होती है, वॉइस टोन बहुत अच्छा हो जाता है और जहाँ भी रहते हैं वहाँ का सराउंडिंग बहुत कहीं ना कहीं अट्रैक्ट कर पाते हैं या पॉजिटिव कर पाते हैं। तो इस कंडीशन में कभी भी लाइफ में काम की, लोगों की या धन की, इन तीनों चीज़ों की फिर कमी देखने को नहीं मिलता है। और ये कॉम्बिनेशन ओवरऑल अच्छा माना जाता है किसी भी तरह के वर्क के लिए जो रिलेटेड होता है आपकी वाक शक्ति से, यानी बोलचाल की कला से या कम्युनिकेशन से मेनली। तो इन सारी चीज़ों से आपको भरपूर लाभ मिलेगा। आपको मरकरी बहुत अच्छा है, तो इसीलिए अगर आप चाहें तो कोई भी इंडिपेंडेंट वर्क या शेयर मार्केट, इन सबसे भी लाभ जो है कमा सकते हैं थोड़ा नॉलेज गेन करके। इसके अलावा हृदय रेखा में सिर्फ एक जगह ये आइलैंड का फॉर्मेशन अवेलेबल है और यह आइलैंड की अवेलेबिलिटी को हम जज करेंगे तो 48 का पीरियड ये निकलेगा। तो इस पीरियड में आपको मेजर हेल्थ इशू होने के चांसेस दिखाई दे रहे हैं और किसी भी तरह की सर्जरी इस पीरियड में हो सकती है। भगवान करे कि ऐसा कुछ भी ना हो, लेकिन इसके लिए आपको अभी से प्रिकॉशन रखना है, हेल्थ के रिगार्डिंग ग्रांटेड नहीं होना है, कॉन्शियस रहना है, एक्टिविटीज़ प्रेफर करते रहना है और कुछ भी ना हो तो कम से कम कुछ भी किसी भी तरह का योगा, आसन, क्रिया या प्राणायाम ही करिए। तो ये क्या जो इस तरह के आइलैंड होते हैं तो सर्जरी किस विषय में भी ये दर्शा रहा हो, यानी किसी भी चीज़ को के रिगार्डिंग सर्जरी बता रहा हो, वो फिर होने के चांसेस ख़त्म होने लगते हैं। बाकी हृदय रेखा की एक शाखा पूरी की पूरी यहाँ पर जुपिटर पे गई है। आप प्योर वर्कोहोलिक इंसान हैं, आपको खाली बैठना बिल्कुल पसंद नहीं, कुछ ना कुछ वर्क करना, अपने आप को बिजी रखना, किसी ना किसी काम में इंगेज रखना, ये आपके व्यक्तित्व में है। दूसरी बात यह है कि ये आपको थोड़ा करियर ओरिएंटेड ज़्यादा बनाएगा, तो कई मरतबा आप अपने फैमिली पे, रिलेशन पे या इमोशंस पे खासकर ध्यान नहीं दे पाएंगे, तो बहुत सारे इमोशंस आप कैरी करके चलेंगे, तो ये चीज़ आपके लिए थोड़ा डिस्टर्बिंग रहेगा। तो अपने इमोशंस को जितना हो जल्दी उसी समय निकाल दिया करें। बाकी इस प्रकार का हार्ट लाइन बहुत एक्सट्रीम ग्रोथ देता है करियर में।
कोई डाउट है ही नहीं। करियर में बहुत टॉप पोजीशन पे आपने जितना एक्सपेक्ट ना किया हो तो उस पोजीशन पे भी आप देखने को मिलेंगे। अभी तो 28 का ही पीरियड है आपका। आपका जो बेहतरीन लेवल का जो ग्रोथ है लाइफ में वो 33, 34 के एज से कंटिन्यूस प्रोग्रेस लाइन है उसके बाद में आपके। जब भी लाइफ और माइंड लाइन में ऐसे आइलैंड के फॉर्मेशन होते हैं तो बचपन बहुत डिस्टर्ब रहता है। हेल्थ के रिगार्डिंग, फैमिली के रिगार्डिंग, माइंड के रिगार्डिंग मल्टीपल स्ट्रेसेस से जूझना पड़ जाता है। और वैसे भी मंगल की सूर्य रेखा है तो बचपन में ही दुनियादारी सीखनी पड़ती है इसमें। बचपन में बचपन नहीं रहता है और बचपन की यादें भी कहीं ना कहीं अच्छी नहीं पाई जाती हैं। माइंड लाइन आपका एक इंडिपेंडेंट रन हुआ अप्रोक्सीमेटली 23 के आसपास में, तब जा कर के मेंटली स्ट्रांग हुए या फिर जो है एक प्रकार से आपका ग्रोथ अच्छा हुआ या इंडिपेंडेंट आप डिसीजंस लेने लगे। आपके केस में माइंड लाइन लॉन्ग है तो सीखने, समझने और बातों को याद रखने की योग्यता आपकी अच्छी है। आउटर मार्स से कनेक्टेड है, इसी कारण से तमाम तरह के प्रेशर या ट्रबल को ईजिली एब्जॉर्ब आप कर पाते हैं, क्योंकि ये हिम्मत व साहसी बनाता है। अदरवाइज इतनी सारी जब राहु की रेखाएँ अवेलेबल हो तो ये हमेशा लाइफ में कोई ना कोई मेंटल स्ट्रेस, वरीज या एंजाइटीज़ देने के लिए आती रहती हैं। लेकिन आपका माइंड लाइन इतना स्ट्रांग हो चुका है या बचपन में ही इतनी सारी चीज़ें देख ली कि शायद अब कुछ देखना बाकी ना हो, तो उन सारे कारणों भी के, यानी उन सभी कारणों के कारण भी ये राहु का नेगेटिव असर इतना नहीं मिलेगा। और ये राहु का नेगेटिव असर आ किधर से रहा है? सैटर्न के क्रॉस के साइन के कारण, क्योंकि ये चिंतन मनन कराते हैं, डाउट्स देते, वरीज देते हैं, तो वो सारी चीज़ें राहु रेखाएं के द्वारा आती है। तो भ्रामरी एक योगा है, वो करना बहुत ज़्यादा शुभ फलकारी रहता है, जीरो थॉट्स पे लेकर के जाता है। तो जितने भी डिज़ायर, एम्बिशन या फिर फियर होते हैं या फिर जो किसी भी तरह का गिल्ट रहता है, वो सारी की सारी चीज़ें यहाँ पर क्लियर हो जाती हैं। या शिव जी की किसी भी तरह से आराधना करना भी फ्रूटफुल रहता है। मंगल से भी आपकी यही बार बार रेखाएं आ रही हैं, ये सब क्या है? वरीज लाइन ही है। ये सब क्यों क्रिएट हो रही है? आप ओवर थिंक कर रहे हैं, नेगेटिव थिंकिंग कर रहे हैं, आप बहुत जल्दी बेचैन हो जा रहे हैं, स्ट्रेस में आ जा रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें ठीक कैसे होगी? जब आप बाहरी दुनिया को छोड़ अपने अंदर की दुनिया पे काम करेंगे। आपके हथेली में यव का चिन्ह है, आप जितना भी मटेरियलिस्टिक चीज़ें पाना चाहेंगे सब चीज़ आपको मिलेगा। मटेरियलिस्टिक के पीक पर जब व्यक्ति पहुंचता है तब स्पिरिचुअलिटी का शुरुआत होता है। तो यहाँ पर जीवन में कोई सुख सुविधा की कमी नहीं रहेगी, हर चीज़ ब्रांडेड और यूनिक ही रहेगा। कमी किधर आ रही है? अपने अंदर। आपने अंदर में ध्यान नहीं दिया तो अंदर से अपने आप को मजबूत करने के लिए मेडिटेट, प्राणायाम, योगा या खुद के साथ बात करना, खुद को समय देना, ये सारी चीज़ें मजबूत करती है व्यक्ति को। ये सब चीज़ प्रेफर भी करना चाहिए। बाकी लाइफ लाइन के ऊपर देखें जाए तो इस तरह की प्रोग्रेस लाइन बहुत ही अच्छी होती है, क्योंकि इन सबको सेल्फ मेड लक लाइन कहते हैं। और ये सारी रेखाएं अभी जस्ट शुरुआत हुई इनकी 28 से ही, 28 में, 32 में, 34 में, 38 में कंटिन्यूस ये लाइन चलना, यानी कंटिन्यूस प्रोग्रेस लाइफ में होना, और लाइफ लाइन का बाहर की तरफ झुकना यानी जन्म स्थान से दूर प्रगति होना। और इधर से जब रेखा आती है तो इसे एंसेस्टर ब्लेसिंग्स या प्रॉपर्टीज़ कहते हैं, तो लाइफ में सडन कोई ना कोई प्रॉपर्टी ऑन करना या फिर प्रॉपर्टी मिल जाना, ये भी कॉम्बिनेशन आपके palm में है। इंटरनल मार्स की स्थिति देखी जाए सामान्य है। मंगल की युति मांगलिक योग ब-, भी बना रही है, तो कुंडली मिलान कर मैरिज करना या 28 के जस्ट बाद में ही करना वैसे ठीक देखने को मिलता है, या पहले ही गंधर्व विवाह कर लेना किसी तरह का मैरिड लाइफ में इशू या स्ट्रगल नहीं लाता है। शुक्र की स्थिति ठीक जा रही है तो लग्जरीज, कंफर्ट या रॉयल्टी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में कमी नहीं रहेगा। एक से ज़्यादा गाड़ी, घर बार का सुख या अच्छा रहन सहन, खान पान, ऐशो आराम भरी ज़िंदगी रहेगी। इधर भी आड़ी रेखाएं देख सकते हैं ज़्यादा है तो अननेसेसरीज वरीज फैमिली या मैरिड लाइफ के रिगार्डिंग भी रह सकता है। ध्यान रहे, बार बार मेंशन किया जा रहा है अननेसेसरीज वरीज। तो जीवन आपको उतना संघर्ष में या उतना तकलीफ में नहीं है कि हर तरह से आप चिंता करें। और यहाँ से भी एक रेखा निकल के मरकरी की तरफ गई है, तो ये लर्निंग बहुत अच्छा दे-, देता है। आप जैसे आते कोई भी चीज़ झटपट सीख पाने में, लर्न कर पाने में, बातों को याद रख पाने में सक्षम होते, तो स्किल्स डेवलप होता है। यही रीज़न है कि मनी triangle बना पड़ा है, जिसके तहत पैसा अच्छा आना, रुकना या पैसे का सदुपयोग होना। चंद्र के ऊपर आड़ी रेखा यात्राओं को सौभाग्य देती है, मन बेचैन रहता है, यात्राएं करने से पीसफुलनेस एंड हैप्पीनेस प्राप्त होता है। और लेफ्ट हैंड में भी देखें तो यहाँ पर भी देख सकते हैं कि जो लक लाइन का फ्लो है वो भी बहुत अच्छा स्थिर होता दिखाई दे रहा है। बायफोर का साइन इधर भी है तो अधिक खर्च अधिक आए, और सूर्य के ऊपर इधर भी नीचे के तरफ त्रिशूल है लेकिन ऊपर भी है, तो रॉयल्टी आप अपने लाइफ में अच्छा क्रिएट कर पाएंगे। एक्चुअली आप फुली डिपेंडेंट रहे हैं अपने लाइफ में, अ, फैमिली या दूसरों के ऊपर अराउंड 24 तक। उसके बाद में धीरे धीरे इंडिपेंडेंसी हुई तो अब आप अप-, अपने मन लायक तकरीबन सारा काम कर पाएंगे या डिसीजंस ले पाएंगे। तो ये थी सबसे महत्वपूर्ण बात है आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपको बहुत बहुत धन्यवाद।